इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Ranokart 500 टैबलेट सीनियर का उपयोग एंजाइना यानी कि हृदय संबंधित सीने में दर्द के नियंत्रित करने के लिए किया जाता है। यह एंजाइना के नए अटैक को रोकने में मदद करता है, लेकिन एक बार शुरू होने पर तीव्र अटैक को नहीं रोकता है। यह दिल की कार्यक्षमता में सुधार करके सीने के दर्द से राहत दिलाता है। Ranokart 500 टैबलेट सीनियर को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक में रोजाना एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। पेट की गड़बड़ी से बचने के लिए इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आपको यह दवा कितनी बार लेनी चाहिए। यह कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इस आधार पर यह समय समय पर बदल सकता है। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए, भले ही आप ठीक महसूस करें। यह भविष्य के नुकसान को रोक रहा है। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका सीने में दर्द वापस आ सकता है। आप धूम्रपान छोड़ना, शराब का सेवन कम करना, अच्छी तरह खाना खाना, नियमित रूप से व्यायाम करना और तनाव प्रबंधन करने जैसे कुछ लाइफस्टाइल में बदलाव लाकर अपने दिल के स्वास्थ्य में सुधार कर सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, चक्कर आना, कब्ज और कमजोरी शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या इनमें कोई सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। Ranokart 500 टैबलेट सीनियर कुछ लोगों के लिए उपयुक्त नहीं हो सकता है। अगर आप किसी भी तरह की लिवर या किडनी संबंधी समस्याओं से पीड़ित हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि इस दवा से कुछ दवाओं पर प्रभाव पड़ सकता है या यह दवा प्रभावित हो सकती है। आमतौर पर गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा के इस्तेमाल का सुझाव नहीं दिया जाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।